ईडी ने फरवरी 2021 में न्यूज क्लिक नाम की जिस न्यूज पोर्टल के ऑफिस में रेड की, उसकी जांच में कई सनसनीखेज बातें सामने आई हैं। पता यह चला कि इस न्यूज पोर्टल को 38 करोड़ रुपए की फंडिंग की गई है। नोवेल रॉय सिंघम नाम के एक अमेरिकी अरबपति ने यह पैसा न्यूज क्लिक को दिया। आरोप है कि फंडिंग को रूट करने के लिए बकायदा मनी लॉन्ड्रिंग का भी सहारा लिया गया। न्यूज क्लिक के मालिक प्रवीर पुराकायस्थ हैं, जो करोड़ों रुपए की फंडिंग न्यूज क्लिक को की गई। उसमें से करीब 20 लाख रुपए गौतम नवलखा को भी दिए गए। गौतम नवलखा वही शख्स हैं जिनके माओवादियों से रिश्ते बताए जाते रहे हैं और भीमा कोरेगांव हिंसा मामले में उनके खिलाफ भी केस चल रहा है। इतना ही नहीं, 50 लाख रुपए सीपीएम IT cell से बप्पादित्य सिन्हा को भी दिए गए और ये जो सारी फंडिंग हुई वो चीन की कम्युनिस्ट पार्टी ने की है। आज लोकसभा में बीजेपी के एमपी निशिकांत दुबे ने इसका खुलासा किया। हम आपको उनकी बात भी सुनाएंगे, लेकिन पहले सूचना और प्रसारण मंत्री anurag thakur को हम आपको सुनाते हैं, क्योंकि उन्होंने इस पूरी फंडिंग की मनी ट्रेल का आज खुलासा किया। anurag thakur ने कांग्रेस और आम आदमी पार्टी पर भी सवाल उठाए और कहा कि न्यूज क्लिक ने जो गड़बड़ी की है उसे लेकर इन दोनों पार्टियों को भी कई सवालों के जवाब देने होंगे। सुनिए पहले anurag thakur ने क्या कहा है।
जो चलाई जाती किसी और के द्वारा नहीं, पुरकास्था द्वारा चलाई जाती है, जो PPK news click studio private limited है। इसको पैसा भी किस किस से प्राप्त हुआ वो अगर आप मनी ट्रेल भी देखेंगे जो सामने नजर आता है तो स्पष्ट तौर पे दिखता है कि ये जो नेविल रॉय सिंघम है, इन्होंने ही यहाँ पर 27 करोड़ 51 लाख रुपया न्यूज़ क्लिक में दिया, जो आगे जाकर इसमें से गौतम नवलखा को भी 20,53,000 रुपये गए हैं। और एक बप्पादित्य सिन्हा जो IT cell member है कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया के, 82 लाख रुपया उनको भी गया है। तो कम्युनिस्ट भी कैसे कांग्रेस से पीछे रहेंगे, सब ने कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ लिया है। तो न्यूज़ क्लिक के पीछे खेल कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना और कांग्रेस पार्टी जो हमारे हिंदुस्तान की है, उनका सबका ये खेल इसमें दिखता है कि कैसे भारत विरोधी एजेंडा चलाना है और कैसे एक के बाद दूसरा पैसा इनको दिया गया। और बहुत सारे सीनियर जर्नलिस्ट को इसमें से पैसा गया, मैं उसके नाम लेने में नहीं जाऊंगा, वो इतने बड़े भी नहीं जिनको इतना बड़ा बना दिया गया है। लेकिन इतना जरूर कहूंगा, ये शुरू तो की गई थी चाइना का नैरेटिव खड़ा करने के लिए दुनिया भर के कॉन्टिनेंट्स में, लेकिन किस तरह से कांग्रेस पार्टी ने इसको साथ में ले लिया भारत विरोधी एजेंडा चलाने के लिए। क्या कांग्रेस इतनी गिर गई है और कुछ दल इनके समर्थन में न्यूज़ क्लिक के इतना गिर गए थे कि वो सत्ता पाने के लिए इतना गिर जाएंगे कि न्यूज़ क्लिक के समर्थन में आके पूरी कांग्रेस पार्टी खड़ी हो गई थी, इनके साथी खड़े हो गए थे, एक घमंडिया गठबंधन के लोग इसका एक हिस्सा बने रहे। और केवल यही नहीं, मैं श्रीमान अरविंद केजरीवाल जी कैसे पीछे रहते? आखिरकार वो तो चल के ही एनजीओ चलाकर आए थे, वो तो बात करते थे भ्रष्टाचार के खिलाफ वाली, आज उनकी पूरी पार्टी भ्रष्टाचार में घिरी हुई है, डूबी हुई है, मंत्री जेल में पड़े हुए हैं। तो क्या श्रीमान अरविंद केजरीवाल जी और मनीष सिसोदिया जी, इनके जिस एनजीओ में ये पार्टनर हैं, हिस्सेदार हैं, क्या उनके माध्यम से भी न्यूज़ क्लिक की कोई फंडिंग हुई है? क्या देश को बताना चाहेंगे?
तो anurag thakur की बात आपने सुन ली। लोकसभा में भी आज न्यूज क्लिक का मुद्दा खूब गूंजा। यह भी आरोप लगाया गया कि न्यूज क्लिक को बाकायदा चीन से फंडिंग की जाती है। अब ऐसे में सवाल यह है कि चीनी कम्युनिस्ट पार्टी ने विदेशी नागरिकों के जरिए न्यूज क्लिक की फंडिंग कैसे की, क्योंकि मोदी सरकार बनने के बाद से एफसीआरए के नियम कड़े किए गए, फॉरेन फंडिंग पर शिकंजा भी कसा गया, तो फिर न्यूज क्लिक की फंडिंग आखिर हुई कैसे? इसका जवाब भी anurag thakur ने दिया। anurag thakur ने कहा कि 1.5 करोड़ रुपया इलेक्ट्रीशियन को दिया गया, लॉस मेकिंग कंपनी के शेयर बढ़ा चढ़ाकर दामों में खरीदे गए, फ्री न्यूज के नाम पर फेक न्यूज को परोसा गया, उसे बढ़ावा दिया गया। सुनिए।
जो इसकी फंडिंग है उसके साथ साथ मैं एक बात यह भी कहना चाहता हूं, फंडिंग तो एक कर रहे थे न्यूज़ क्लिक को चाइनीज कंपनियां नेविल रॉय सिंघम के माध्यम से, लेकिन जो इनके सेल्समैन थे हमारे हिंदुस्तान के कुछ लोग हो गए थे। जब इनके खिलाफ कार्रवाई हुई तो उनके पक्ष में आकर खड़े हो गए और जो चाइना के नैरेटिव को बनाने के लिए ये लोग साथ में जुड़कर खड़े हो गए। भारत के भोले भाले लोगों को भ्रमित किया गया दुष्प्रचार के माध्यम से और एक झूठा प्रोपेगेंडा, ये फ्री न्यूज के नाम पे फेक न्यूज परोसने वाले हैं और इनका समर्थन करके अपना राजनीतिक उल्लू सीधा करने वाली कांग्रेस पार्टी और अन्य दल ये फ्रीडम ऑफ प्रेस के नाम पर इनके साथ जुड़ गए। अब ये जो न्यूज क्लिक को जो पैसा आया, ये रूट भी कहां कहां से हुआ? ये गौतम नवलखा का नाम तो आपने सुना ही होगा, ये भी एक आरोपी है। किस केस में? एल्गार परिषद के माओइस्ट लिंक में जो भीमा कोरेगांव केस है, उसमें अभी तक जेल में ये है, अंडर हाउस अरेस्ट है, यूएपीए लगा हुआ है इनके ऊपर। और यही नहीं, न्यूज क्लिक को शुरू होने के कुछ महीनों के बाद ही करोड़ों रुपए दिए गए और इन करोड़ों रुपए जब मिले तो उसमें से 1.5 करोड़ रुपया एक इलेक्ट्रीशियन को दे दिया। अरे 1.5 करोड़ रुपए एक इलेक्ट्रीशियन को दे दिया, तब तो कांग्रेस और बाकी दलों ने, राहुल गांधी जी ने, किसी ने सवाल खड़े नहीं किए। और यही नहीं, ये लॉस मेकिंग कंपनी का शेयर बढ़ चढ़कर दामों में खरीदा गया, आर्टिफिशियली एनहांस्ड प्रीमियम उस पर मिला। लॉस मेकिंग कंपनी के शेयरों पर जब आर्टिफिशियली एनहांस्ड प्रीमियम मिलता है, बढ़ा चढ़ाकर पैसा मिलता है, उस पर तो कोई सवाल खड़ा नहीं करते, लेकिन प्रॉफिट मेकिंग कंपनियों के शेयरों पर यह सवाल खड़ा करते हैं। जब भारत इसी कंपनी के ऊपर कार्रवाई करता है तब तो उस पर सवाल खड़े होते हैं, लेकिन ये चीनी गंध की बदबू जब दुनिया भर में फैलती है और जो अमेरिका का एक अखबार इसके ऊपर अपनी रिपोर्ट निकालता है तो दिखाता है कि ये फॉरेन मीडिया ने कैसे एक्सपोज किया है न्यूज क्लिक को, और चाइना के साथ साथ कांग्रेस पार्टी का हाथ भी इसमें कैसे उसका सहयोग समर्थन करने में है। और ये फॉरेन प्रेस के प्रोपेगेंडा और एजेंडा पर हम भारत को टुकड़े टुकड़े नहीं होने देंगे। चाहे कांग्रेस टुकड़े टुकड़े गैंग के साथ जाकर खड़ी हो जाए, राहुल गांधी जी बीच रात को जाकर उनके साथ खड़े हो गए, बाद में टुकड़े टुकड़े गैंग के लोगों को अपने आप में शामिल भी करा लिया। और इनके समय तो सीबीआई और ईडी पिंजरे में बंद तोता होती थी, लेकिन आज अगर वो ईडी कार्रवाई न्यूज क्लिक जैसी फर्जी संस्थाओं के खिलाफ करती है तो उसके ऊपर ये प्रश्न चिन्ह खड़ा करते हैं। ये गलत सूचना के खिलाफ, मिस इंफॉर्मेशन के खिलाफ युद्ध है और ये युद्ध जारी रहना चाहिए।
तो anurag thakur की बात आपने सुन ली। अब सवाल ऐसे में यह है कि सारे न्यूज क्लिक और विदेशी फंडिंग के विवाद में कांग्रेस और राहुल गांधी का नाम कहां से आ गया? इसका जवाब है न्यूज क्लिक को चीन से हुई फंडिंग। न्यूज क्लिक को जो विदेशी फंडिंग हुई है वो चीन की कम्युनिस्ट पार्टी ने की है। बीजेपी का कहना है कि 2008 में जब बीजिंग ओलंपिक हुए थे तब यूपीए चेयरपर्सन के तौर पर सोनिया गांधी और राहुल गांधी भी ओलंपिक की ओपनिंग सेरेमनी में शामिल होने के लिए गए थे। तब कांग्रेस पार्टी और चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के बीच एक एग्रीमेंट हुआ। उस एग्रीमेंट में राहुल गांधी और शी जिनपिंग ने साइन किए थे। शी जिनपिंग अभी चीन के राष्ट्रपति हैं, लेकिन तब मौजूदा तौर पर हू जिंताओ चीन के राष्ट्रपति थे। यानी ये जो एग्रीमेंट हुआ था ये सरकार के स्तर पर नहीं था। भारत की कांग्रेस पार्टी और चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के बीच एग्रीमेंट हुआ था। तब राजीव गांधी फाउंडेशन को चीन की तरफ से बकायदा करोड़ों रुपए का चंदा भी मिला। आज anurag thakur ने इसका जिक्र करते हुए कहा कि चीन से हुए एग्रीमेंट का ही ये असर था कि डोकलाम विवाद के दौरान राहुल गांधी चीन के डिप्लोमेट्स के साथ बकायदा डिनर करने गए और कुछ ही महीने पहले कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में अपनी स्पीच में राहुल गांधी ने चीन की तारीफ भी की।
एक बार बहुत पहले पार्लियामेंट में कहा था कि जब देश के खिलाफ कोई खड़ा होता है तो उसमें हम सबको इकट्ठे होकर आना चाहिए। और उन्होंने तो यह भी कहा था कि किस तरह से कौरव और पांडव भी एकजुट हो गए थे जब तीसरा कोई सामने आकर खड़ा हुआ था। लेकिन दुर्भाग्य देश का यह है कि कांग्रेस ने विदेशी लोगों के साथ हाथ मिलाने का प्रयास किया। और यही नहीं, जब इनको निमंत्रण मिला सोनिया जी को, राहुल जी को, कब मिला? जब ओलंपिक्स खेल हुए तो कांग्रेस पार्टी को भी, गांधी परिवार को भी वहां पर न्योता दिया गया और ये लोग उस समय चाइना भी गए, खेल देखने गए थे, खेल करके आ गए। वहां पर एक एग्रीमेंट साइन करके आ गए जहां पर हाई लेवल एक्सचेंज होना था दो पार्टियों के बीच में। अब पता नहीं किस तरह का हाई लेवल एक्सचेंज होना था, ये तो 2017 में हमको जुलाई में देखने को मिला, जब डोकलाम में अतिक्रमण करने का प्रयास उस समय चीन की सेना ने किया तो हमारे सेना के जवानों ने मुंह तोड़ जवाब उनको दिया। लेकिन राहुल गांधी जी उस समय चीन के अधिकारियों के साथ, डिप्लोमेट के साथ हाथ भी मिला रहे थे, खाना भी खा रहे थे, ना जाने क्या रणनीति और क्या क्या एक्सचेंज कर रहे थे। ये इससे पता चलता है कि जो 2008 में इनका एग्रीमेंट हो गया था, उस समय एक पेमेंट भी की गई थी। पेमेंट किसको की गई? पेमेंट की गई थी राजीव गांधी फाउंडेशन को। और ये राजीव गांधी फाउंडेशन को जो पेमेंट की गई 2005-7 के बीच में, ये किस लिए की गई? और ये उस समय की गई जब सोनिया गांधी जी यूपीए की, और वही यूपीए सरकार जिसके ऊपर लाखों करोड़ के भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप भी है, वो नैरेटिव के लड़ने के लिए क्या इनको चाइना के लोगों का सहयोग लेना पड़ेगा या चाइना के समर्थक ऐसी एजेंसियों का सहयोग लेना पड़ेगा जो anti India break India campaign चलाते हैं उनका सहयोग लेना पड़ेगा। और ये नेशनल एनएसी की जो चेयरपर्सन थी, जो यूपीए में कहूंगा उस समय सोनिया गांधी जी, तो क्या ये पैसा और ये पार्टी उस समय से ही इस काम में लगी है? और ये एग्रीमेंट भी साइन किसी और ने नहीं किया, चाइना के वाइस प्रेसिडेंट उस समय के स्टैंडिंग कमेटी के मेंबर, सीपीसी पॉलिट ब्यूरो के शी जिनपिंग और उनके कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी राहुल गांधी जी के बीच में हुआ। आखिरकार इस एग्रीमेंट में क्या लिखा है? ये 2017 में भी देखने को मिला कि राहुल गांधी जी देश के साथ तो खड़े नहीं हुए, लेकिन उस समय उनके अधिकारियों के साथ रहे। इसका अगला उदाहरण आपको देखने को मिलता है जब कैम्ब्रिज जज बिजनेस स्कूल में मार्च 2023 में राहुल गांधी जी ने बड़े बढ़ा चढ़ाकर चाइना की प्रेज भी की, फोर्स ऑफ नेचर कहा, एस्पायरिंग सुपर पावर कहा, भारत की तो बढ़ाई नहीं कर पाए, भारत का अपमान ही करते रहे और democracy in India is under attack कहते रहे, लेकिन चाइना का समर्थन करते रहे।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।